नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। साल 2021-22 के GDP के आंकड़े आए हैं। GDP यानी कि एक देश में एक निर्धारित समय के अंदर कुल सामान और सेवाओं की अंतिम कीमत को GDP कहा जाता है। यह कोविड से पहले यानी कि साल 2019-20 में 146 लाख करोड़ थी। 2020-21 में कोविड के दौरान घट करके 135 लाख करोड़ हो गई और उसके बाद 2021-22 में एक लाख करोड़ हो गई है। परसेंटेज टर्म में कहा जाए तो 8.7 प्रतिशत की आर्थिक वृद्धि कहा जा रहा है। लेकिन इन सारी बातों में एक पेच ये है कि भाई आम आदमी समझ नहीं पाता है कि इसका मतलब क्या है। तो आम आदमी के लिहाज से समझने के लिए हमारे साथ हैं हमारे वरिष्ठ सहयोगी पत्रकार aunindyo chakravarty. तो सर, मैंने आपको GDP का ये पूरे आंकड़े बता दिए और एक पेच ये भी है कि जो आरबीआई ने कहा है कि जो कोविड से पहले का दौर था उस रिकवरी उसको अगर पाना हो तो साल 2034-35 लग जाएगा। लेकिन इन सारे तकनीकी बातों में पटना और झुमरी तिलैया का किसान या कर्मचारी समझ नहीं पाता है कि भाई उसकी जिंदगी में क्या बदलाव हुआ है। तो थोड़ा इसे बताइए।
ये बहुत दिलचस्प सवाल है अजय, क्योंकि आप देखिए कि GDP एक तरीके से किसी को समझ नहीं आता है कि है क्या। आप अगर किसी को बोले कि GDP आप जानते हैं, वो कहेंगे नहीं पता नहीं क्या है, लेकिन कोई अच्छा चीज होगा। लेकिन उससे एक चीज और भी है कि टीवी पे कहा जाता है देश की GDP, अब भारत की GDP साढ़े आठ प्रतिशत बढ़ी है, दुनिया में सबसे ज्यादा बढ़ रही है, ऐसे कहा जाता है, जो प्राइम टाइम के हमें सारे एंकर होते हैं जो शाम को हम देखते हैं, और सबसे तेज दुनिया में भारत की GDP बढ़ रही है। अब जो लोग देखते हैं उनको लगता है अरे बहुत अच्छा चल रहा है, हमारे देश में तो अच्छे दिन आ गए हैं, देखिए कितने अच्छे तरीके से चल रहा है। क्योंकि GDP से असल में हमें कुछ पता नहीं चलता। GDP का मतलब क्या है? जैसे कि अगर आप एक परिवार में सोच लीजिए कि एक परिवार में तीन चार लोग कमाते हैं, और किसी के महीने का सैलरी है दो लाख रुपए, तो किसी का एक भाई का महीने का सैलरी है पचास हजार और तीसरे बहन का महीने का सैलरी है पच्चीस हजार, ठीक है। सब कुछ मिला के आप देखेंगे तो कुल देश, वो परिवार के जो आय है वो महीने में तीन लाख रुपए के आसपास आय परिवार का है। लेकिन जो भाई दो लाख रुपए कमाता है वो कहता है कि भाई मैं ज्यादा कमाता हूं, मैं तो सबको सब में नहीं बांटूंगा, मैं तो अपने लिए ये अच्छे चीजें खरीदूंगा, मैं अपने कमरे के लिए एक अच्छा सा स्पीकर खरीदूंगा, मैं अपने कमरे में एसी चलाऊंगा, तुम लोग मत चलाना भाई, तुम कमाते नहीं हो। तो परिवार का कुल आय आपको तीन लाख रुपए लगेगा, लेकिन कुछ लोगों के पास इससे ज्यादा इसका अधिकतम, अधिकतर आय कुछ लोगों के पास है और कुछ लोगों के पास है नहीं। तो आप देखिए कि GDP साढ़े आठ प्रतिशत बढ़ा है, उससे हमें कुछ नहीं पता चलेगा कि जो आम नागरिक है उसके हाथ में पैसा बढ़ा है या सिर्फ़ जो बड़े पूंजीपति है या बड़े लैंडलॉर्ड हैं या बहुत अमीर लोग हैं उनका बढ़ा है। हो सकता है कि उनका दस प्रतिशत बढ़ा हो और जो गरीब है उनका दो प्रतिशत घट गया हो, लेकिन औसतन हम देखेंगे तो साढ़े आठ प्रतिशत बढ़ा है, है ना? तो उससे हमें कुछ पता नहीं चलता, ये साफ़ है अजय। ये जो डेटा है कि स्प्लिट कैसे है, किसके हाथ में कितना पैसा है, ये कभी भी हमारे हाथ में नहीं आता है।
पश्चिमी चंपारण में रिपोर्टिंग कर रहे थे तो हमने कहा कि भाई GDP इतनी बदतर हो रही है, आप लोग बताइए, सरकार को जवाबदेह नहीं ठहराते हैं। तो कहते भैया ये हमको नहीं समझ में आता है, आप ये बताइए हमारी उम्र हो गई 50 साल, जो हमारी कमाई थी 1980 के समय में वही कमाई, मतलब उसमें हमको तो लगता नहीं कुछ बढ़ोतरी हुई है, हम वही सामान भी नहीं खरीद पा रहे हैं आज और बहुत ज्यादा दिक्कत होती है।
हाँ,
तो थोड़ा इसको बताइए कि अगर एक लंबा समय लेकर के हम देखें तो आम आदमी के जीवन में उसके आय में क्या परिवर्तन हुआ है।
वो अब फिर से बहुत ही दिलचस्प और महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि ये डेटा अब हमारे सामने धीरे धीरे आने लगा है। बहुत सारे एस्टिमेट है, जैसे आप अगर देखेंगे कि वर्ल्ड इनो इन इनइक्वालिटी डेटाबेस बोल के एक डेटाबेस तैयार किया गया है, कुछ फ्रेंच इकोनॉमिस्ट है और उन्होंने इनइक्वालिटी लैब तैयार किया है। उसमें से हम भारत का जो टैक्स का डेटा है या जो वे जो अर्निंग का डेटा है, ये सब मिलाकर एक उन्होंने तैयार किया। ये वो ये नहीं कहते कि ये लग, बिल्कुल हूबहू वही है, लेकिन उससे हमें एक पिक्चर दिखाई देता है क्या है। साथ में अगर आप देखें कि हमारे देश में नाफिस बोल के एक नाबार्ड का फाइनेंशियल इंक्लूजन सर्वे 2017 में हो जाए, 2018 में हुआ है। इसमें एक औसत ग्रामीण जो परिवार है उनका कितना इनकम होता है उसका एक चार्ट है। आप उससे थोड़ा बहुत निकाल सकते हैं कि जो सबसे गरीब 10 प्रतिशत है उनका कितना है, 20 प्रतिशत है उनका कितना है, एक हमें आइडिया मिलता है। उसको भी डिवाइड किया गया है कि जो कृषि परिवार है, खेती करते हैं जो ऐसे परिवार, और जो खेती के बाहर आय होता है उनका कंपैरिजन किया गया है। और इससे हमें बहुत कुछ धीरे धीरे साफ पता चल रहा है कि 1980 के बाद जो गरीब तबका है, 1991 तक उनका जो डेवलपमेंट हुआ था, उनका जो आय बढ़ा था, 1991 के बाद उनकी आय बढ़ी नहीं, घटी है, या उनमें जो बढ़त हो रहा था 1991 तक जो रेट से बढ़त हो रहा था आजादी के बाद से, वो रेट घट गया। ठीक है, ये पहले, और मैं ये ये असल आय कह रहा हूँ जो कि हम जब महँगाई दर हटा देते हैं तब उसको देखा जाए। जैसे अजय एक सिंपल सा बात कहता हूँ कि अगर आप सोच लीजिए कि किसी का तनख्वाह है महीने में पचास हजार रुपये, ठीक है, अगले साल उनको कहा गया कि आपका 10 परसेंट इंक्रीमेंट हो गया है, आपका अब से पचपन हजार रुपए सैलरी हो गया है। और आप कहेंगे वाह बहुत बढ़िया है, मेरा तो 10 परसेंट इंक्रीमेंट है। आपने गांव में अपने माता जी को फोन करके कहा कि 10 परसेंट इंक्रीमेंट हो गया, पांच हजार रुपए बढ़ गया, लेकिन एक साल में महंगाई दर 12 परसेंट बढ़ गया। तो अगर आप पचास हजार में से आप सोचिए कि आपके हाथ में कुछ भी नहीं बचता था, पचास के पचास हजार खर्च करते थे, उसी लेवल पे रहने के लिए बारह परसेंट आपको ज्यादा देना पड़ रहा है, यानी कि छप्पन हजार रुपए अभी आपको खर्च करना पड़ेगा अगर आपको उसी लेवल पे रहना है, वही चीजें खरीदनी है एक साल बाद, लेकिन आपके हाथ में आ कितना रहा है, पचपन हजार। इसका मतलब है आपका रियल इनकम, असल इनकम कम हो गया है। इसलिए हमें अगर असल इनकम देखना है किसी भी देश का तो हम रियल लेवल पे लाते हैं उसको, inflation या महंगाई दर को घटाकर। जब हम GDP की बात करते हैं वो भी महंगाई दर को हटाकर GDP, रियल GDP Growth की बात की जाती है। अब आप देखिए कि सरकार का अपना डेटा आया है और ये डेटा ज्यादा लोगों के लिए नहीं है, ये सिर्फ लगभग इस वक्त तेरह लाख जो जो फैक्ट्री में काम करते हैं मजदूर, फैक्ट्री में काम करने मजदूर वाले मजदूरों का डेटा है। 1981 में लगभग छह लाख छह मिलियन के आसपास ऐसे फैक्ट्री वर्कर थे हमारे देश में, अब तेरह मिलियन के आसपास, यानी एक दशमलव तीन करोड़ के आसपास हुआ। अब मैं अगर देखूं तो 1981 में 600 रुपए उस वक्त के दामों में 600 रुपए औसतन तनख्वाह महीने में जो मजदूर है, फैक्ट्री के वर्कर है, उनको मिलता। आज वो एवरेज जाकर 1920 में, 2019-20 लास्ट जो डेटा है, ये सरकारी डेटा है, वो जाके साढ़े चौदह हजार रुपए हो गया। अब आप कहेंगे वाह साढ़े चौदह हजार रुपए, इसका मतलब तो चौबीस पच्चीस गुना बढ़ गया। हाँ, अब आप देखिए कि 1991 तक ये बहुत तेजी से बढ़ा था। 1991 के बाद भी, 1991 में भी वो 1750 के आसपास इनकम था औसतन एक वर्कर का, फैक्ट्री वर्कर का। आज जाके देखिए साढ़े चौदह हजार, यानी वो भी साढ़े आठ नौ प्रतिशत बढ़ा है पिछले तीस सालों में, उससे भी कम अट्ठाईस उनतीस सालों में साढ़े आठ से नौ टाइम गुना बढ़ा है। लेकिन अब हम महंगाई दर हटा देते हैं, तो महंगाई दर हटा के अगर हम देखें कि आज का जो साढ़े चौदह हजार रुपए है वो 1981 में कितना होता, 1981 में अजय वो साढ़े सात सौ से भी कम होता।
हम्म।
1981 में साढ़े सात सौ रुपए से आप जो चीज खरीद सकते थे, आज वो खरीदने के लिए आपको साढ़े चौदह हजार रुपए देने पड़े। 1991 में 1750 में जो आप खरीद सकते थे, हाँ, उसके तुलना में हर साल सिर्फ आधा परसेंट बढ़त हुआ है, आधा परसेंट।
हम्म।
बढ़त हुआ है रियल इनकम में जो फैक्ट्री वर्कर है उनका। उस तरफ़ अगर आप प्रॉफिट देखेंगे, मुनाफा जो मिल रहा है, जो फैक्ट्री के मालिक है, उनका हर साल साढ़े चार प्रतिशत के रेट से बढ़ रहा है। और ये अगर आप डिवीज़न देखेंगे तो आपको और भी पता चलेगा कि किस तरीके से जो आम नागरिक है, आम काम कामगार है, उसका कुछ, कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ है 1991 से, जबकि GDP बहुत तेज़ी से बढ़ी। तो आप, सवाल वही है,
वही कि मतलब मतलब कि कहने का मतलब तो यही हुआ कि पैसा तो जेब में बहुत ज़्यादा दिख रहा है, लेकिन सामान पहले के मुकाबले भी हम नहीं खरीद पा रहे हैं, उससे कम खरीद पा रहे हैं। तो अब हाँ, थोड़ा ज़्यादा।
या थोड़ा ज़्यादा। देखिए 1991 में जब रिफॉर्म किया गया होगा, मुझे पता नहीं आप उस वक्त पैदा हुए थे या बहुत छोटे होंगे उस वक्त। 1991 के रिफॉर्म्स के टाइम पे कहा गया था कि हमारे देश को इंडस्ट्रियलाइज करना हमारे देश को हमें इंडस्ट्रियलाइज करना है, हमारे देश में जो फैक्ट्री सेक्टर है उसमें लोगों को काम ज़्यादा देना है, इसलिए रिफॉर्म की ज़रूरत है।
हाँ। मनमोहन सिंह का वो भाषण है बहुत मशहूर जो उस समय हुआ था। तो वही बात है कि आखिरकार उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद कहा जाता है कि बहुत ज़्यादा पैसा आया, बहुत वृद्धि हुई, ये पैसा गया कहाँ? मतलब किसके जेब में गया?
अमीरों के जेब में।
<laughs>
सीधी बात है, अमीरों के जेब में। क्योंकि आप देखिए कि 1981 में 81 82 में अगर हम कोई भी फैक्ट्री में जो कुल इनकम जनरेट होता है, नेट वैल्यू एडेड होता है, तो उसमें क्या क्या है? एक तो है जो प्रॉफिट जो फैक्ट्री का ओनर है उसके हाथ में जाता है मुनाफा, जिसका लैंड पे वो काम हो रहा है उसको रेंट मिलता है, ठीक है, जिसको हम रेंट पेमेंट जो फैक्ट्री वाला रेंट देता है, जिसने लोन दिया है बैंक हो या जिसने भी लोन दिया है उसको इंटरेस्ट मिलता है, और जो मजदूर है उसको मिलता है वेज, हाँ, मजदूरी मिलती है। तो ये चार चीजें निकल के आते हैं किसी भी फैक्ट्री प्रोडक्शन से, प्रॉफिट, रेंट, इंटरेस्ट, वेजेस। अब आप देखिए इसमें से अगर हम देखें जो अमीर लोग हैं वो ही देते हैं पैसा, उन्हीं का ज्यादातर पैसा बैंक में होता है, उन्हीं को इंटरेस्ट मिलता है, ब्याज उन्हीं के हाथ में आता है, upper middle class, middle class, जो लोअर मिडिल क्लास उसका कौन सा होता है बैंक में पैसा, ठीक है। दूसरा है जो रेंट देता है, जिसके पास कमर्शियल प्रॉपर्टी है, जो फैक्ट्री वाले को बोलता है यहाँ पे फैक्ट्री लगा लो या इस फैक्ट्री मेरे पास फैक्ट्री है इस पे आप काम करो, वो भी धनी आदमी है, रिच, और जो फैक्ट्री का ओनर है वो भी धनी है। तो रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट धनी लोगों के हाथ में जाता है। 1981 में जो मजदूरी का ये कुल सब, इसको अगर मैं 100 लूँ तो कुल उसमें से 39% यानी कि उनतालीस प्रतिशत जाता था मजदूरी में और बाकी इकसठ प्रतिशत जाता था रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट।
2019-20 में आके वो क्या 19 प्रतिशत अब जाता है मजदूरी में और बाकी इक्यासी प्रतिशत रेंट इंटरेस्ट प्रॉफिट, उसमें से अट्ठावन प्रतिशत प्रॉफिट, यानी जो भी बढ़त हुआ है, और ये बढ़त कम नहीं है, जो भी बढ़त हुआ है वैल्यू एडेड में, मैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का कह रहा हूँ, उसका अट्ठावन प्रतिशत अब प्रॉफिट में जाता है और वो कम हुआ है अजय। 2008-9 का जो क्रैश हुआ था दुनिया भर में, उसके बाद से प्रॉफिट का रेशियो थोड़ा सा घटा है, हल्का सा। उससे पहले तो जो मजदूरी का रेशियो था वो तो 14-15 प्रतिशत पे उतरा, लगभग 40 प्रतिशत से 14-15 प्रतिशत पे उतर आया था। उसी तरीके से हम देखेंगे जो खेती करते हैं उनका भी वही हाल है, जो जो सेल्फ एम्प्लॉयड जिसको हम कहते हैं, जो हमारे घर में आके बर्तन धोते हैं, झाड़ू पोछा करते हैं या पकोड़े तल के हमको बेचते हैं रोड पर, या थोड़ा गाड़ी खराब हो गया तो गाड़ी का टायर बदल देते हैं, ऐसे जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, ये भी, इनका भी रियल इनकम वही के वही रहा है, बढ़ा नहीं है।
अब यहीं पर बात एक महँगाई की भी आ जाती है कि जब भी महँगाई की चर्चा होती है तो फिर वो आंकड़े आते हैं, बहुत सारी बातें और रिजर्व बैंक के बारे में कहा जाता है कि इंटरेस्ट बढ़ा दीजिए, सारी चीजें चलती हैं। और एक बात, एक थ्योरी दी जाती है कि भाई जब बहुत ज्यादा पैसा हो जाता है और उत्पादन कम होता है तो महँगाई बढ़ जाती है। तो ये सर, लोगों के पास इतनी बड़ी आबादी बेरोजगार है, इतनी बड़ी आबादी न्यूनतम मजदूरी से भी कम ले रही है, और जिस तरह से आप बात बता रहे हैं कि ऐसी स्थिति है, तो इस आधार पर भी तो देखा जाए तो हम जब महँगाई की चर्चा करते हैं तो उसमें आम लोगों को लेकर के क्यों नहीं बात करते हैं, उनके आय के बारे में, उन सारी चीजों को लेकर के ये सारी बातें क्यों नहीं होती हैं?
देखिए, यही बोला जाता है कि ये झूठ बोला जाता है कि ये तो आम लोगों की परेशानी के लिए कहा जा रहा है कि आप इंटरेस्ट रेट बढ़ा दीजिए, इंटरेस्ट रेट बढ़ा दीजिए, नहीं तो आम लोगों को बहुत परेशानी हो रही है क्योंकि चीजों के दाम बहुत बढ़ गए। आम लोगों को परेशानी तब होती है जब खाने के चीजों के दाम बढ़ते हैं, सबसे ज्यादा उसमें होता है। आम लोगों को परेशानी सबसे ज्यादा होती है जब वो घर से काम करने जब जाते हैं, और आप जानते हैं कि हमारे देश में गरीब लोग जब किसी के घर में काम करने जाते हैं तो बाहर से जाते हैं, सिटी सेंटर में उनके रहने की जगह नहीं होती, दूर दूर रहना पड़ता है, आउटस्कर्ट्स में रहना पड़ता है, और किसी ने बाइक खरीद रखा है, कोई डिलीवरी करता है, इन सब का खर्चा काम पे जाने का बढ़ता है जब फ्यू पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ता है। तो इसी से आम लोगों को परेशानी होती है। इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से सिर्फ एक ही चीज होता है जो कि है आम रोजगार कम हो जाता है, एम्प्लॉयमेंट कम हो जाता है, ठीक है। तो लेकिन इंटरेस्ट रेट क्यों बढ़ाया जाता है? इंटरेस्ट रेट इसलिए बढ़ाया जाता है, इसलिए कहा जाता है क्योंकि रोजगार कम कर दो, लोग जो खरीद पा रहे हैं उसको कम कर दो, घटा दो थोड़ा सा, क्योंकि ज्यादातर हमारे दुनिया में अब जो जो लोग राज करते हैं वो फाइनेंशियल सेक्टर के लोग राज कर रहे हैं, उनका सारा पैसा लगा हुआ है कहीं पे रियल एस्टेट में, कहीं पे किसी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में। महँगाई दर ज्यादा बढ़ जाए तो उसका वैल्यू कम हो जाएगा, है ना। अगर आप स्टॉक मार्केट से 10% आपका रिटर्न है, महँगाई दर जब 5% है, इसका मतलब महँगाई हटाकर भी आपका 5% असल रिटर्न है। लेकिन वही 10% अगर आपको स्टॉक मार्केट से मिल रहा है और महँगाई दर 12% पे चला गया, इसका मतलब आपका नेगेटिव हो गया ना पैसा। इसी डर से फाइनेंशियल सेक्टर हर वक्त कहता है कि महँगाई कम करो, महँगाई कम करो, महँगाई कर, करो। जो मैं उदाहरण पहले दे रहा था, अगर किसी पचास हजार वाले का सैलरी साठ हजार हो गया अगले साल, महँगाई दर 12% हो और उसका खर्चा छप्पन हजार हो गया, फिर भी उसको चार हजार का फायदा है। महँगाई दर का तभी मतलब है अगर रियल इनकम कम हो जाए, यानी इनकम उस रेट से ना बढ़े। अगर सरकार फिक्स कर दे कि वेज आपको इतना ही देना पड़ेगा, महँगाई दर जो आप जिस चीज रेट पे चीजें बेचते हैं, प्राइस कंट्रोल है, वो क्यों नहीं करती है कभी सरकार? वो इसलिए नहीं करती है ना क्या कि जो पूंजीपति है, जो मालिक है, मालिक वर्ग है, जो सूट बूट वाले लोग हैं, उनका पैसा बढ़ बढ़ता रहे। अभी अभी रिपोर्ट आया है कि अमेरिका में जो महँगाई आप जानते हैं कि 45 सालों में सबसे ज्यादा है, 40-45 सालों में अब सबसे ज्यादा महँगाई दर अमेरिका में पहुँच चुका है, ठीक है, शायद 43 सालों में सबसे ज्यादा महँगाई दर पहुँच चुका है अमेरिका में। 60% जो ये महँगाई बढ़ा है, इसका कारण ये है कि जो ओनर, कैपिटलिस्ट या पूंजीपति है, जो कंपनी का ओनर है, उसने दाम बढ़ाए हैं, उससे अब प्रॉफिट बढ़ा है। अगर कोई चीज 100 में से जाकर 105 डॉलर में आज बिक रहा है, तो उसमें से तीन डॉलर जो पांच डॉलर जो एक्स्ट्रा हुआ है, तीन डॉलर इसलिए क्योंकि प्रॉफिट बढ़ा है। ये कमी होने के कारण नहीं है या लोग ज्यादा खरीद रहे हैं इसके कारण नहीं है, प्रॉफिट बढ़ाने के कारण ये ज्यादा हो रहा है। अगर सरकार, अमेरिकी सरकार कहे ये तीन डॉलर एक्स्ट्रा जो आप प्रॉफिट ले, ये हम नहीं लेने देंगे, आप लोगों तो हम टैक्स करके पूरा वापस ले लेंगे और लोगों में बांट देंगे, कल देखते हैं महँगाई दर क्या होगा। वो पांच परसेंट से तुरंत दो, दो परसेंट पे उतर आएगा।
वो प्रॉफिट बढ़ाने वो प्रॉफिट बढ़ाने के बाद भी कर्मचारियों में और आम लोगों में तो नहीं बढ़ता होगा, एक ही कहीं ना कहीं चला जाता होगा।
बिल्कुल नहीं बढ़ता, कहीं पे नहीं।
आप आपसे अंतिम सवाल कि मतलब वो जो झुमरी तलैया पटना बक्सर में बैठा हुआ है, वो GDP और 146 लाख करोड़ तो सुनते ही कहता है भाई ये तो कभी समझ ही नहीं सकते हैं हम, पता नहीं ये क्या है।
हाँ बिल्कुल।
तो अगर उसको अर्थव्यवस्था को लेकर के सरकार को जिम्मेदार ठहराना हो तो वो क्या चीज है जो उसको हमेशा नजर में रखनी चाहिए, कौन सी चीज हो सकती है?
तो उनको तो सिर्फ दो तीन चीजों से फर्क पड़ता है ना कि रोजगार है, पैसा आ रहा है या नहीं, और कितना खर्च हो रहा है, महँगाई कितनी है, ये दो तीन चीजें हैं।
हम्म।
को इस वक्त आप देखिए कि रोजगार जो आदमी काम करता है, आप देखिए कि जैसे मैंने पहले भी बहुत बार कहा है कि सरकारी आंकड़े ही हमें कहते हैं, बताते हैं कि गाँव में तीस प्रतिशत जो सबसे गरीब तीस प्रतिशत है, उनका महीने का इनकम हाँ महीने का इनकम अगर मैं inflation ऐड कर दूँ तो वो महीने का इनकम तीन, साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा नहीं। ठीक है? और वो याद रखिएगा कि परिवार में छह लोग होते हैं, जो नीचे के तबके के लोग होते हैं, गरीब लोग होते हैं, औसतन छह लोग। तो हर महीने हर लोग के पास 200 से 500 रुपए के बीच 30 प्रतिशत हमारे देश में 200 से 500 रुपए हर महीने। मतलब दिन में सात से लेके कोई तेरह, चौदह, पंद्रह रुपए तक वो खर्च कर पाते। ठीक है? उससे क्या होने वाला? लेकिन अगर वो काम करे, जैसे आ, किसी ईंट की भट्टी में जाके काम करे या किसी कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करे या रोड बनाने गर्मी में जून के महीने में गर्मी में रोड बनाए तो उसके बाद भी उनके हाथ में वही पैसा आएगा। उसके जगह पे अगर उनको कहा जाए देखो भैया तुम घर पे बैठो तुम्हारे पास नौकरी नहीं है लेकिन ये लो पाँच सौ रुपए महिला कल्याण किसी योजना प्रधानमंत्री महिला कल्याण योजना के तहत आपके जनधन अकाउंट में चला गया। बेटी बचाओ के तहत बारह सौ रुपए डाल दिया। प्रधानमंत्री जो वो है किसान सम्मान योजना निधि योजना, उसमें हमने आपको महीने में पाँच सौ पाँच सौ रुपए दे दिए।
किसान सम्मान निधि।
अब आप कहेंगे कि ठीक है भैया, हाथ में तो आ रहे ना दो ढाई हज़ार रुपए, काम करके भी तो वही आने वाले थे तो मैं क्यों काम ढूंढू, मुझे काम की ज़रूरत नहीं है, आप देते रहिए, यही देते रहिए, ठीक है। तो यही हमारे देश में अभी चल रहा है, जिसको गरीब से गरीब तबका है, जिनका डेली कि आज खाना मिलेगा या नहीं मिलेगा, उनका ठीक, उनका उनको पता नहीं था। और आप देखेंगे कि ऐसा हाल आज की बात नहीं है, यूपीए सरकार के टाइम में और भी ज़्यादा था, ठीक है। तो मैं कह रहा हूँ कि आज उनके हाथ में कहा जा रहा है सितंबर तक फ्री राशन मिलेगा, कुछ पैसा इधर उधर से आ रहा है जिससे वो थोड़े सब्ज़ी खरीद लेंगे या कभी ये खरीद लेंगे, डॉक्टर के पास भी पहुँच सकते हो सकता है, या बच्चे को स्कूल में डाल, डालने के लिए कुछ पैसा वही बहुत है। तो इसलिए ये सब चीजों को सामने लाना या इसको उजागर करना या लोगों को कहना कि Economy का शो, जैसे मैं एक चीज कहता हूँ कि Economy पे आप शो करेंगे तो देखने वाला बहुत कम होगा।
<laughs>
आप आज ज्ञानव्यापी मस्जिद है या मंदिर, उस पर शो कर लीजिए, आप देखिए लोग धड़ाधड़ देखेंगे, ठीक है।
देखेंगे।
तो लोगों का इंटरेस्ट जगाने के लिए सबसे पहले आपको एक लो लेवल पे एक डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन करना पड़ेगा, उनको एकजुट करना पड़ेगा, उसी के बाद वो इंटरेस्ट होगा ना। जब उनको लगेगा कि हम एकजुट होंगे तो आज मुझे तीन हजार नहीं, कल मुझे बीस हजार रुपए मिल सकते। तभी अगर वो एकजुट होके तीन हजार के जगह उसको तीन हजार तीन सौ मिलेगा, लेकिन पुलिस के चार डंडे खाने पड़ेंगे, तो वो तीन सौ लेके करेगा क्या?
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। अगर आपको हमारे वीडियो ठीक लगते हैं और लगता है कि इन्हें दूर तक पहुंचना चाहिए तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, ट्विटर पेज को लाइक कीजिए और हमारी खबरों को जाकर हमारे वेबसाइट पर पढ़िए। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.